उन समय मिलते हैं। One two three video of Airsoft Gun India. Airsoft Gun India के नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। वीडियो स्टार्ट होने से पहले आपको पता है क्या करना है, इस वीडियो को लाइक कर देना है। चैनल पे अगर आप पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को हिट कर दीजिए। आपने तो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज कर दीजिए। ओके, बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। तो आज मैं जिस गन के बारे में बात करने वाला हूं that is Umarex, made in Germany, Beretta. Yes, Beretta 92 FS is one of the most popular, popular से भी पॉपुलर गन है। uh, इसी के you know तर्ज पे M nine, Beretta, Swiss Arms P ninety two सारी गन्स बनती हैं। तो चलिए टाइम वेस्ट किए बिना आज के वीडियो में क्या क्या कवर होने वाला है मैं आपको बता देता हूं। मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे इसे लोड किया जाएगा, कैसे इसके अंदर CO2 डालें, कैसे पैलेट लोड करें, कैसे फायर करें, कैसे इसका बी बी CO2 निकालें और कैसे इसको स्टोर करके रखें। तो पहली बात, जब आप इसे ऑर्डर करते हैं तो आपको ऐसे बॉक्स में मिलता है एंड ये आपका मैनुअल है। काफ़ी मोटा मैनुअल है, वो इसलिए है क्योंकि ये कई लैंग्वेजेस में प्रिंट किया गया है। आप देखोगे इसके अंदर बहुत सारे लैंग्वेजेस हैं और आपको बेसिकली इंग्लिश वाला जो है इसका पढ़ना है। तो अगर आप इसमें जाएंगे आप देखेंगे कि समवेयर बिटवीन दिस कहीं ना कहीं आपको इंग्लिश का इसका पार्ट मिल जाएगा स्टार्टिंग में। ओके, तो आप देखेंगे इसके अंदर बेसिक बातें हैं कि ऑपरेशन इंस्ट्रक्शन कैसे करना है। आप 214 पेज पे देख सकते हैं कैसे इसकी केयर करें, कैसे इसके पार्ट को संभाल के रखें, you know parts के नाम कैसे हैं, लोड कैसे करना है, फायर कैसे करना है, सारी डिटेल्स इसके अंदर दी हुई हैं। पैलेट्स को किस साइड से लोड करना है आप देख सकते हैं, है ना, कि पैलेट्स को सही तरीके से पोजीशन करना बहुत ज़रूरी है, आ, लोड करना बहुत ज़रूरी है, इसे यूज़ करना काफ़ी ज़रूरी है। आप देख सकते हैं सारी बातें इसके अंदर दी हुई हैं। अंदर आप देखेंगे इसके अंदर दिखाया गया है, तो काफ़ी अच्छी है। चलिए आपको गन दिखाया दिया जाए। आप देखेंगे कि ये आपका ओके, तो मैं आपको दिखाने वाला हूं इसे कैसे ऑपरेट करते हैं। जब आप ये गन खरीदते हैं इसके साथ आपको ऐसे दो मैगजीन्स मिलते हैं। सेम मैगजीन जो है वॉल्थर सी पी एटी एट में भी लग जाता है और सेम जो है बरेटा में भी लगता है। मैगजीन हमारे पास एक्स्ट्रा नहीं मिलता है, बट लकीली इन गन का हमारे पास अभी जो है पड़ा हुआ है। तो if you want to order it, order it right now. आपकी लाइफ ईजर बना देता है। और मैं आपको दिखाता हूँ ये गन जो है ऑयल वॉयल सब इस पर लगा होता है। आप देखोगे इसके ऊपर एक अलग तरीका से ऑयल लगा हुआ है। अगर मैं एक एंगल से लगे देखूं तो लगेगा कि ये अलग ही कलर है, बट सबके ऊपर ऑयलिंग किया हुआ है।
और इधर आप देखोगे सारा ऑयल है। जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि वॉल्थर हो गया, बरेटा हो गया, इन सबको जो है ऑयल करके भेजा जाता है। पार्ट्स पे अगर आपको ऑयल पसंद नहीं है तो आप उसको साफ कर सकते हैं, बट ऑयल करके गन रखिए, इससे गन में स्मूथनेस रहती है, रस्ट वगैरह नहीं लगता है, क्योंकि आपको पता है ये मेटल की है। तो full metal Beretta 92FS generally जितने भी CO2 guns बनते हैं आजकल जर्मनी में बनता है, बट ये जो है Beretta trademark licence, Beretta made in Italy, licensed by Beretta Italy, Italy से लाइसेंस्ड है, मतलब जो बरेटा कंपनी है वो इटली की है, उन्होंने उमरेक्स को लाइसेंस दिया हुआ बनाने का, और ये बनता जो है जर्मनी में है। I guess कहीं ना कहीं इसका मार्क होगा, इसके ऊपर तो नहीं है बट बॉक्स के ऊपर है। आजकल ज़्यादातर जो है बनते हैं you know Taiwan में, बट ये जो है बना हुआ है जर्मनी के अंदर। अब इसे खोलना कैसे है, बहुत ईजी है। आप इस गन को अपने हाथ में रखिए और ये जो पार्ट निकला हुआ है उसे पुश करिए लाइक दिस, और जब आप इसे पुश करेंगे तो ये फ्लैप खुल जाएगा, आप इसे बाहर निकाल सकते हैं। अब मैं आपको दिखाने वाला हूं इसे CO2 कैसे लोड करते हैं। ये थोड़ा ट्रिकी है, अगर आप इसे सही तरीके से नहीं करेंगे तो आपका CO2 load नहीं होगा। आपको यहाँ पे पेलगन ऑयल डालना है थोड़ा सा, तो चलिए इसके अंदर मैं थोड़ा सा पेलगन ऑयल डाल देता हूँ लाइक दिस। जब मैंने इसके ऊपर पेलगन ऑयल डाला तो इससे क्या होगा, आपकी गन की जो है लुब्रिकेशन अंदर से हो जाएगी, सीलिंग वगैरह जो है वो सील हो जाएगा अच्छे से। अब आप इस CO2 को लेंगे और इसे अंदर जो है ड्रॉप कर देंगे। अंदर ड्रॉप करेंगे, आपको यहाँ पे गैप दिखेगा CO2 और इस रिंग के बीच में, तो आपको इसे घुमाना है। इसे आप धीरे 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 घुमाएंगे और ये ऊपर आता जाएगा। ऊपर आएगा तो आप इसे स्टिल घुमाते रहिए। इसे तब तक घुमाना है जब तक कि ये बिल्कुल इसके पास ना पहुंच जाए। तो मैं इसे अभी भी घुमाऊंगा लाइक दिस, और उसके बाद आप देखेंगे कि थोड़ा सा इसके बीच में जो है ऑलमोस्ट पहुंच गया है। अभी भी थोड़ा घूम रहा है बट थोड़ा और इसे पुश कर देता हूं मैं, तो ये बिल्कुल इसके पास आ गया है। ध्यान रखिएगा ये इसके बीच में गैप जो है बिल्कुल ना रहे और ऐसा भी ना हो कि ये बहुत टाइट हो जाए, है ना। तो आपको मालूम पड़ गया कि चलो ये अपने पास पहुंच गया है। अब इस फ्लैप को जो है मुझे पुश करना है लाइक दिस, दैट्स इट. ध्यान रखिएगा अगर आप इसे बहुत ज्यादा टाइट ऊपर कर देंगे तो आपका फ्लैप ये लगेगा नहीं, और अगर आपने ताकत लगाया तो ये टूट जाएगा, ठीक है। और ये टूट गया तो गन आपकी बेकार है और आपके पैसे बर्बाद। तो ध्यान दीजिएगा कि आप इसको कितना लॉक करना है, इतना लॉक करना है कि ये ढीला ना रहे। ढीला रहेगा आप इसे क्लैप अगर लगाएंगे तो CO2 load नहीं होगा, और अगर ये बहुत ज़्यादा टाइट कर देंगे आप तो ये ढंग से बंद नहीं होगा। तो इसके अंदर जो है CO2 load है। अब आपको इस फ्लैप को जो है इसके जगह पे आपको देखना है कहाँ ये लगेगा, और इसे लगा करके आप इसे प्रेस यूं कर दीजिए, ये अपने जगह पे लॉक हो गया। अब बारी आती है इसके अंदर पैलेट्स लोड करने का कि कैसे पैलेट्स लोड करते हैं और कैसे इसे यूज करते हैं।
तो आपके पास ये दो क्लिप आएंगी, आपको ध्यान देना है कि ये क्लिप का बाहर हिस्सा ऊपर रहे या फिर इस साइड से लगे। तो मैं इसे यहां रखने वाला हूं। अब आपको पैलेट्स लेने हैं, ये इंपोर्टेड पैलेट्स है .177 के। इंडियन पैलेट्स इसके अंदर यूज नहीं करना है, सिर्फ इंपोर्टेड पैलेट्स ही यूज करना है। तो आप इसे यूं लीजिए और इसके अंदर जो है पोजीशन कर दीजिए। मेक श्योर कि ये पूरा का पूरा अंदर पैलेट चला जाए और पैलेट जो है वो कटा हुआ ना हो और या फिर खराब ना हो या पहले इस्तेमाल किया हुआ ना हो। हमेशा जो है कोई भी गन अगर आपके पास है, इंपोर्टेड हो या इंडियन हो, पैलेट्स कभी भी यूज्ड पैलेट का इस्तेमाल ना करिए। यूज्ड पैलेट के इस्तेमाल से जो है आपकी गन डैमेज हो सकता है। तो इसे मैं यहाँ पे लोड कर रहा हूँ लाइक दिस। और मेरे पास ये आठ राउंड, मतलब एक बार में आप इस बरेटा के अंदर आठ गोलियां लोड कर सकते हैं। आ, मैं आपको फिर से बता दूं कि ये बाहर का हिस्सा है और ये जो पैलेट का पीछे वाला साइड बाहर रहेगा लाइक दिस। तो मेरे पास दो रिंग है, तो मैं सोलह राउंड एक साथ लोड करके अपने पास रख सकता हूँ, सोलह पैलेट्स अपने पास लोड करके रख सकता हूँ। अगर आपने ये एक्स्ट्रा रिंग खरीद लिया है तो आपके लिए बढ़िया रहेगा कि आपको बार बार जो है लोड करने की ज़रूरत नहीं है। बट ये जो रिंग है वो थोड़ी एक्सपेंसिव आता है और अगर आप सिर्फ गन ले रहे हैं, एक्स्ट्रा ये नहीं खरीद रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा कि आप इसे घुमा ना दें। कई लोग क्या करते हैं, इसको गन को ढंग से रखते नहीं हैं या फिर गन बॉक्स के अंदर स्टोर नहीं करते हैं, तो उनका रिंग गुम जाता है और अगर आपका गुम गया तो आपको ये रिंग मिलेगा नहीं, है ना। मोस्ट ऑफ द टाइम ये अवेलेबल नहीं रहता है हमारे पास, तो उसका भी आपको ध्यान रखना है। चलिए, अब ये जो है रिंग लोड हो गया है, हमारे पास आठ आठ सोलह पैलेट्स हैं। अब मैं आपको दिखाने वाला हूं कि इसको लोड कैसे करते हैं इसके अंदर। तो ये नॉट है, इसको हल्का प्रेस करना है ऐसे, और आप प्रेस करेंगे ये आगे आ जाएगा। अब आप इस रिंग को लेंगे, ये जो ग्रूव्स बना हुआ है, इधर आप देखेंगे प्लेन है, इधर ग्रूव्स बना हुआ है, ग्रूव्स वाले को पीछे रखना है और इसे यहां पे ड्रॉप कर देना है लाइक दिस। इसके बीच में आप ड्रॉप करेंगे, इस स्लाइड को लीजिए और प्रेस कर दीजिए, ये लॉक हो गया, आपकी गन रेडी है फायर के लिए। अब अगर मुझे फायर करना है तो मैं सिर्फ इसे पीछे यूं करूंगा and this gun is ready to fire. तो चलिए आपको दिखाते हैं कि एक CO2 से कितने राउंड फायर होते हैं।
गाइस, इसके अंदर CO2 लोड है, पैलेट लोड है, सामने आप देख सकते हैं हमारे पास बॉक्स है। आ, हम इस पर फायर करके देखने वाले हैं कि कितने राउंड्स हमें मिलते हैं। One two three four five six seven eight, eight round हमने फायर कर लिया है। अब दूसरा इसके अंदर डालते हैं एंड विल चेक. इसके अंदर मैंने दूसरा रिंग डाल दिया है and we fire the can.
वाओ, दैट वाज ऑसम। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ। हमने दो पैलेट्स फायर कर लिए हैं। अब तीसरा रिंग की बारी है।
तो मैं यहाँ पे लोड कर रहा हूँ। Slot, now watch. One, two, three, four, five, six, seven.
Eight, fourth ring,
One, two, three, four, five, six, seven.
this is the fifth ring, इसे मैं यहाँ पे डालने वाला हूँ। एंड नाउ वॉच,
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
हो गया। अब ये सिक्स्थ रिंग है।
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
अब हम सेवन्थ रिंग फायर करने वाले हैं। सिक्स हो गया है, ये सेवन्थ रिंग है, इसे मैं डालने वाला हूँ। Now watch,
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
आठवां रिंग है, मैं एट्थ रिंग को डाल रहा हूँ।
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
This is the ninth one
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
चला था, ये दसवां रिंग है। होपफुली इसके सारे पैलेट्स फायर हो जाएं।
इससे पहले कि CO2 खत्म हो जाए। One, two, three, four, five, six, seven, eight.
ये ग्यारहवां पैलेट जो है का रिंग ये फायर कर दे, देखते हैं।
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
वाह, ग्यारह, दैट वाज सरप्राइजिंग, है ना। ग्यारह का मैंने उम्मीद नहीं किया था कि ग्यारह रिंग ये फायर कर सकता है। तो चलिए अब हम बारहवां रिंग फायर करने वाले हैं। The twelfth ring, now watch,
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
thirteenth,
So इसे लोड करते हैं and now watch. One, two, three, four, five, six, seven, eight. खत्म हो जाए तो इसे मैं यहाँ पे लोड कर रहा हूँ और the fourteen one. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
fifteenth ring है, इसे हम लोड कर रहे हैं।
And hopefully ये सारा खत्म हो जाए। One, two, three, four, five, six, seven, eight.
सोलहवां रिंग जो है हम लोड कर रहे हैं इसके अंदर।
Right here and let's watch. One, two, three, four, five, six, seven, eight.
My God, 16 जो है रिंग हमने फायर कर दिया है and we are heading towards 17। मेरा गेस है this is gonna be the last ring, I am betting on this. तो अब देखते हैं, दिस इज द सेवनटीन्थ रिंग, सत्रहवां रिंग, और आई थिंक ये आखिरी होने वाला है। One two three four five six seven eight, that was last. I guess ये पैलेट फायर भी नहीं हुआ होगा। Looking at the power, yes आप देख सकते हैं पैलेट इससे निकला और इतना ही रह गया, मतलब कि सत्रह जो है सेवनटीन के करीब जो है ये फायर करता है। तो चलिए अब इसे खाली करते हैं और आपको दिखाते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूं कि इसने कितना इंपैक्ट किया। हमने ऑल ओवर स्कैटर्ड करके फाड़ा है और आप देख सकते हैं किसने इतना डैमेज किया है। बहुत से लोग सोचेंगे वाह क्या बात है, गन तो बहुत पावरफुल है, बट गाइस इतना भी ये पावरफुल नहीं है, क्योंकि एक तो ये पेपर का है। अगर आप इंडियन से भी फायर करेंगे, इंडियन एयरगन से भी फायर करेंगे सिंगल शॉट से दो हज़ार रुपये वाले से ही, तो इतना ही डैमेज करता है, ये बहुत ज़्यादा नहीं है। और यहाँ आप देख सकते हैं ये प्रोटीन का डब्बा है और इसके अंदर देखेंगे ये होल्स होता है। आ, इंडियन एयरगन से भी इतना ही इंपैक्ट होता है, ऐसा नहीं है कि इंडियन एयरगन से नहीं होगा। आ, मैं किसी दिन आपको इंडियन एयरगन से भी जो है फायर करके दिखाने वाला हूँ। तो ये मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ। बहुत से लोग सोचते हैं कि आ, वीडियो बना करके आपको ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है। गाइस पावरफुल एयरगन, कोई भी एयरगन पावरफुल होता है अगर दस मीटर प्रोजेक्टाइल फायर होता है तो, बट ये मत सोचिएगा कि ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है और इससे आप जो है लोहे वोहे में छेद कर सकते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। ये पेपर पे फायर करने के लिए होता है, जस्ट टू लुक गुड हम इसको पेपर पे फायर करते हैं और इससे ये इतना ही। गाइस अभी इसका जो है आखिरी पैलेट मैं इसे बाहर निकाल देता हूँ। वैसे तो ये यूज़ नहीं था, बट इसको मैं रिस्क नहीं लेना चाहता, यहाँ पे कट्स लग गए हैं तो इसे मैं यूज़ नहीं करूँगा। बाकी जो पैलेट्स हैं उसे मैं स्टोर करके यूँ रख देने वाला हूँ। ये दोनों जो रिंग हैं इसके आपके गन्स के, इसे मैं गन के अंदर यूं स्टैक करके रख देने वाला हूं। अब आती है बारी co2 को कैसे निकालें। बहुत सिंपल है गाइस। पहला तो आपको इस बटन को पुश करना है। इसे जब आप पुश करेंगे यहां तो ये लैच बन जाएगा और आप इसको खोल लीजिए। दूसरा, इस क्लिप को पीछे खींचना है लाइक दिस। आप देखेंगे थोड़ा सा co2 बचा था वो बाहर निकल जाएगा। इस रिंग को आपको नीचे घुमाना है लाइक दिस, जब आप इसे नीचे घुमाएंगे तो यहाँ पे लूज हो जाएगा। आप co2 को बाहर निकाल लीजिए। याद रखिएगा co2 को कभी भी लोड करके गन के अंदर मत रखिए, अगर आप रखेंगे आपका गन डैमेज हो जाएगा। इस क्लिप को वापस लगाइए, आप इसे लीजिए और बड़े आराम से, बड़े प्यार से जो है आपको लैच को देखते हुए कि कहाँ पे इसका लैच है, इसे वापस जो है बंद कर देना है। ये बंद हो जाएगा। इसे स्लाइड बैक करना है और इसे इसके गन बॉक्स में सुरक्षित वापस रख दीजिए। मैनुअल भी साथ में अगर आपको कैरी करना है तो कैरी करिए और इस बॉक्स को बंद करके यू लॉक कर दीजिए। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया। जब भी आप गन खरीदें मेक श्योर कि आप पैलेट ऑर्डर करें, साथ में co2 बहुत सारे ऑर्डर कर लें और पेलगन ऑयल रख लें। एक पेलगन ऑयल से आप कम से कम 50 CO2 तो फायर कर ही लेंगे, उससे कहीं ज्यादा आप फायर कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो आप वीडियो को लाइक करिए। ऑर्डर करना है आपको तो कैसे करना है, बहुत से लोग पूछते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उस पर क्लिक करिए, हमारा वेबसाइट खुल जाएगा Airsoft Gun India dot com, उस पर ऑर्डर प्लेस कर दीजिए। अगर आपको फिर भी कोई जानकारी चाहिए तो आप स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। कॉलिंग के नंबर पे कॉलिंग है, व्हाट्सएप के नंबर पे व्हाट्सएप है। वो का टाइमिंग है सुबह 10 बजे से लेकर के शाम के 6 बजे तक, Monday to Saturday working days में। अगर आपको और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए और आपका अगर कॉल ना लगे तो आप हमें मेल कर सकते हैं Airsoft Gun India at the rate of Gmail dot com. तो चलिए आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में। Till then guys, have fun.